दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Margdarshan For Civil Services में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे राजनीति विज्ञान के अंतर्गत पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन या वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट का महत्वपूर्ण टॉपिक मैकियावेली का मानव स्वभाव संबंधी विचार अर्थात Machiavelli's view on human nature. आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे कि मैकियावेली ने अपने राजकला और शासन संबंधी विचारों का जो प्रतिपादन किया है उसका मूल आधार मानव स्वभाव ही है। उसके सभी विचार मानव स्वभाव और उसकी प्रकृति पर आधारित हैं। आज हम मैकियावेली द्वारा वर्णित मानव स्वभाव के संबंध में जानेंगे, साथ ही इसकी प्रमुख आलोचनाओं के संबंध में भी पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, मैकियावेली के मानव स्वभाव संबंधी विचार। दोस्तों मैकियावेली का समस्त दर्शन, विचार और धारणा जो है वो उसके मानव संबंधी विचारों पर आधारित है। मैकियावेली का जो समस्त दर्शन है, विचार है और धारणा उसके मानव संबंधी विचार पर आधारित है और मानव संबंधी उसके विचार तत्कालीन इटली के स्वभाव, चरित्र और कार्यों पर आधारित हैं। इसीलिए इसे हम अपने युग का शिशु भी कहते हैं, क्योंकि उसने जो अपना सारा अध्ययन किया, जो अपनी सारे विचारधाराएं दी, वो उसके तत्कालीन परिस्थितियों से प्रभावित हैं और इसका समस्त दर्शन और विचार उसके मानव स्वभाव संबंधी यानी ह्यूमन नेचर के विचारों पर आधारित है और मानव स्वभाव संबंधी उसके विचार इटली के स्वभाव, चरित्र और कार्यों पर आधारित थे। मैकियावेली मानव स्वभाव के संबंध में क्या धारणा बनाता है? तो मैकियावेली का मानना है कि मनुष्य जन्म से ही बुरा होता है। वह दुर्बलता, मूर्खता और कटुता का मिश्रण होता है। दुर्बलता, मूर्खता और स्वार्थ का मिश्रण है। स्वार्थ और अहंकार मानव स्वभाव के मूल में ही विद्यमान है और सद्गुण और परोपकार जैसे गुणों के बारे में उसे पता ही नहीं है। यानी मैकियावेली मानव स्वभाव का जो चित्रण करता है वो ऐसा करता है कि मनुष्य जन्मजात बुरा होता है, उसमें मूर्खता और स्वार्थ भावना प्रबल होती है। स्वार्थ और अहंकार मानव स्वभाव के मूल में होता है और जो मानव के नैतिक गुण होते हैं जैसे सद्गुण, परोपकार जैसे गुणों के बारे में वो अनभिज्ञ है, उसे पता ही नहीं होता है। मैकियावेली की स्पष्ट धारणा होती है कि मनुष्य स्वभाव से स्वार्थी, घोर दानवी प्रवृत्तियों वाला और दुष्ट होता है। मनुष्य के सभी क्रियाकलापों में उसका घोर स्वार्थवाद ही है। कहने का मतलब ये है कि मनुष्य जो भी करता है वो अपने स्वार्थ के लिए ही करता है, अपने लाभ के लिए ही करता है और यदि किसी कार्य में उसका लाभ नहीं होता है तो वह काम मनुष्य नहीं करता है।
अपने ग्रंथ prince में उसने लिखा है कि सामान्य रूप से मनुष्यों के बारे में कहा जा सकता है कि वे कृतघ्न, चंचल, झूठे, कायर और लोभी होते हैं। जब तक उन्हें आपसे लाभ होता है आपके बने रहते हैं। वे उस समय तक आपके लिए अपने जीवन, रक्त, संपत्ति और बच्चों का बलिदान करने के लिए भी तैयार होते हैं। लेकिन जैसे ही उन्हें आपकी आवश्यकता समाप्त हो जाती है, उन्हें ज़रूरत समाप्त हो जाती है आपकी, वो आपके विरुद्ध हो जाते हैं। मनुष्य किसी से तभी तक प्रेम करते हैं जब तक उनका स्वार्थ सिद्ध होता है। आज के समय में भी ये बहुत हद तक प्रासंगिक है कि कोई मनुष्य किसी से तभी तक प्रेम करता है जब तक कि उसका स्वार्थ सिद्ध होता है। उसका स्वार्थ या उसका कार्य निकल जाने पर वह मनुष्य का विरोध कर देता है और उसका साथ देने से कतराने लगता है। इसके अलावा मैकियावेली का मानना है कि मनुष्य स्वभाव से दुराचारी होता है, उसे उसमें जो सदाचार या अच्छे सच्चरित्रता जैसे विचार हैं वो नहीं होते हैं। आवश्यकता पड़ने पर ही वे अच्छे और सच्चरित्र दिखाई देते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसने मानव स्वभाव का जो खाका खींचा है वो कहीं न कहीं वर्तमान युग में भी ये प्रासंगिक है। लेकिन जो उसका अध्ययन है वो इटली के तत्कालीन परिस्थितियों पे है, लेकिन उसने बहुत ही सफाई से या बहुत ही निर्भीकता से इस बात का प्रतिपादन किया है कि मनुष्य आवश्यकता पड़ने पर ही अच्छे और सच्चरित दिखाई देते हैं, वरना लोग अपनी वासनाओं और इच्छाओं के दास होते हैं और प्रथम श्रेणी के स्वार्थी होते हैं। मनुष्य के बारे में ऐसा विचार मैकियावेली करता है। अपने ग्रंथ डिस्कोर्सेज में भी वो मानव जीवन के कुछ बुरे पहलुओं पर चर्चा करता है। उसका कहना है कि मानव स्वभाव से ही ईर्ष्यालु और महत्वाकांक्षी होता है। ईर्ष्या यानी दूसरे की प्रगति को देखकर जलना, महत्वाकांक्षी मतलब ऊंची इच्छाओं वाला कि हमारे पास ही सारी चीज़ें हों। महत्वाकांक्षी दो सेंस में होता है, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव। लेकिन यहाँ पे जो उसका कहने का मतलब है कि वो स्वभाव से ईर्ष्यालु होता है और महत्वाकांक्षी होता है। वह अपने व्यवहार में दो तत्वों से परिचालित होता है, प्रेम और भय। यानी मनुष्य के संचलन के दो आधार होते हैं, प्रेम और भय। लेकिन वो स्वभाव से ईर्ष्यालु होता है और महत्वाकांक्षी होता है। धन की आवश्यकता और धन अर्जन करने के बारे में उसका मानना है कि उसमें धन प्राप्त करने की प्रवृत्ति बहुत ही प्रबल होती है। इसलिए मैकियावेली का ये कथन बहुत ही प्रसिद्ध है कि अपनी संपत्ति छीनने वाले की अपेक्षा एक व्यक्ति अपने पिता के हत्यारे को आसानी से क्षमा कर देता है। ये बहुत ही कटु और कठोर उसकी धारणा है, उसका कथन है कि अपनी संपत्ति छीनने वाले की अपेक्षा एक व्यक्ति अपने पिता के हत्यारे को आसानी से क्षमा कर देता है। इससे स्पष्ट है कि व्यक्ति में धन की कितनी लोलुपता होती है और वो कितना अधिक से अधिक धन प्राप्त करना चाहता है। कपट, वासना और स्वार्थ से भरा व्यक्ति अपने ही बुने जाल में छटपटाता हुआ मर जाता है और मनुष्य का सदैव ऊपर से नीचे की ओर पतन हुआ है, जिसको वह अधोपतन कहता है और कहता है कि एक दिन ऐसा आएगा कि मनुष्य इसी कुचक्र में फंसता हुआ समाप्त हो जाएगा। मैकियावेली का मानना है कि मनुष्य अपनी इच्छाओं और वासनाओं का गुलाम होता है, यानी मनुष्य की इच्छाएं प्रबल होती हैं, वो इनका दास होता है और इच्छा और वासना की अधिकता के कारण ही मनुष्य अपराध कर बैठते हैं। अपराध इस कारण करते हैं क्योंकि उनका सोचना होता है कि संसार की सबसे अच्छी वस्तु उसी के पास हो। हर व्यक्ति ये सोचता है कि संसार की सबसे अच्छी महंगी वस्तु उसी के पास हो और इस कारण वो हमेशा संघर्ष और प्रतिस्पर्धा में लगा होता है। लेकिन संपत्ति जो है वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण इच्छा होती है व्यक्तियों की, अधिक से अधिक संपत्ति अर्जन करना और ऐसी वस्तु अर्जित करना जो केवल उसी के पास हो और किसी अन्य के पास नहीं हो। मैकियावेली आगे लिखता है कि मानव जीवन को भय प्रेम की अपेक्षा अधिक प्रभावित करता है। मनोवैज्ञानिक धारणा है क्योंकि सभी व्यक्तियों में असुरक्षा, भय और डर के साथ प्रेम की भावना भी होती है। तो इसलिए वो कहता है कि मानव जीवन को भय प्रेम की अपेक्षा अधिक प्रभावित करता है। इसलिए वो कहता है कि शासक या राजा को प्रजा का प्रेमी या प्रजावत्सल नहीं, बल्कि ऐसा होना चाहिए जिससे कि लोग डरें। जब लोग डरेंगे तभी वे उससे प्रेम करेंगे और उसका सम्मान करेंगे। यानी वो कहता है कि राजा जो है उसे डर और आतंक से माहौल बनाना चाहिए, डर और आतंक का माहौल बनाना चाहिए और उसी आधार पे उसको शासन करना चाहिए, क्योंकि जब लोग डरेंगे तभी उससे प्रेम करेंगे और उसका सम्मान करेंगे। अपने यहाँ भी प्राचीन धारणा है कि बिन भय होए न प्रीति, तो बिना डर के प्रेम नहीं होता है। ये धारणा मैकियावेली की मान्यता में है कि शासक को डर और आतंक फैलाना चाहिए प्रजा में, तभी वो उससे प्रेम करेगी। यानी दिखावटी रूप में वो प्रजावत्सल तो रहे, लेकिन प्रजा उसके डर और आतंक में उसका सम्मान करे। मानव स्वभाव के आधार पर ही मैकियावेली अपने राज्य और शासन संबंधी विचारों की रूपरेखा प्रस्तुत करता है कि राज्य कैसा होगा और उसका शासन कैसा होगा। उस विचार की जो रूपरेखा है वो अपने ह्यूमन नेचर के आधार पर ही मैकियावेली प्रस्तुत करता है। मैकियावेली कहता है कि मानव दुष्ट, स्वार्थी और धोखेबाज होता है।
जब वो कहता है मानव प्रवृत्ति के बारे में कि मनुष्य जन्म से ही या प्रकृति से दुष्ट, स्वार्थी और धोखेबाज होते हैं, तो इस आधार पे वो कहता है कि सरकार या शासन भी निरंकुश, शक्तिशाली और अहंकारी होनी चाहिए, तभी ऐसे व्यक्तियों को सुधारा जा सकता है और इन पर शासन किया जा सकता है। यानी दुष्ट लोगों के साथ दुष्टता का ही व्यवहार करना चाहिए। दूसरी बात ये कहता है कि मानव में भय की प्रधानता होती है, इसलिए शासक को भी प्रेम की अपेक्षा भय से शासन करना चाहिए, तभी प्रजा या व्यक्ति उसका सम्मान करेंगे और उसके आज्ञाओं का पालन करेंगे। तीसरी बात वो कहता है कि संपत्ति का अर्जन और उसकी सुरक्षा व्यक्तियों में सबसे महत्वपूर्ण होता है, इसलिए राजा को व्यक्ति के जीवन की संपत्ति पर सुरक्षा पे विशेष ध्यान देना चाहिए और यदि व्यक्तियों की धन संपदा सुरक्षित रहेगी तब भी वे राज्य के नियंत्रण में रहेंगे। इसी के आधार पर मैकियावेली आगे कहता है कि अच्छा शासन, अच्छा शासक व्यक्ति की हत्या भले ही कर दे पर उसकी संपत्ति न लूटे। संपत्ति के महत्व को, यानी सभी व्यक्तियों में जो संपत्ति अर्जन और संपत्ति को पाने की लालसा अधिक होती है, इसी आधार पर वो कहता है कि अच्छा शासक व्यक्ति की हत्या भले ही कर दे परंतु उसकी संपत्ति न लूटे। अब यहाँ पे देखते हैं कि शासक कैसा होना चाहिए। मैकियावेली का शासक भी एक मानव है, अतः वह भी मानव स्वभाव के दुर्गुणों से ही युक्त है, इसलिए वो कहता है कि सच्चा शासक वही है जो शक्ति और धोखा दोनों में परिपूर्ण है। यानी वो स्पष्ट रूप से उसका कथन है prince में, वो कहता है कि राजा में शेर का साहस और लोमड़ी की चालाकी दोनों ही गुण आवश्यक हैं, तभी वह शासन कार्य कुशलतापूर्वक संपादित कर सकता है। शासक के मानव स्वभाव या बुरे आचरण के मनोविज्ञान के आधार पर उसी के अनुसार राजा को कार्य करना चाहिए, क्योंकि जब प्रजा ही दुर्गुणों से युक्त है और नैतिकता विहीन है तो शासक को भी उसी प्रकार उसके बुरे आचरण के आधार पे ही उसी अनुसार कार्य करना चाहिए, तभी वह सफल शासक कहलाएगा। मानव स्वभाव के संबंध में वह शासन का स्वरूप भी निर्धारित करता है। मानव स्वभाव का वर्णन करते हुए कहता है कि शासन का स्वरूप कहाँ पर कैसा होना चाहिए वो काफ़ी हद तक मानव के स्वभाव पर ही निर्भर करता है। वो कह मैकियावेली का मानना है कि जहाँ राज्य के नागरिकों में मानवीय सद्गुण हो वहाँ गणतंत्रीय व्यवस्था अच्छी तरह से लागू की जा सकती है। और उसके लिए वो कहता है कि कुछ राज्य ऐसे हैं, फ्रांस और इंग्लैंड की बात करता है, वो कहता है कि जहाँ पर मानवीय सद्गुण हो वहाँ पे गणतंत्रीय व्यवस्था अच्छी तरह से लागू की जा सकती है, लेकिन जहाँ पर स्विट्जरलैंड और जर्मनी के नागरिकों का वो उदाहरण देता है कि वहाँ पे राज्य के नागरिकों में कुछ मानवीय सद्गुण हैं तो वहाँ सद गणतंत्रीय व्यवस्था अच्छी तरह से लागू हो सकती है, लेकिन जहाँ पर लोगों का स्वभाव अच्छा नहीं है वहाँ निरंकुश राजतंत्र उपयुक्त होता है। और इटली की जनता में दुर्गुण है, स्वार्थ है और घोर जो मानवीय दानवीय प्रवृत्तियां हैं, अमानवीय प्रवृत्तियां हैं, उस कारण वो इटली के लिए निरंकुश राजतंत्र का समर्थन करता है और कहता है कि राजा को शक्ति और दमन के आधार पर शासन करना चाहिए, तभी वहाँ पर लोगों को सुधारा जा सकता है। मैकियावेली के मानव स्वभाव संबंधी धारणा की कुछ आलोचनाएं भी की गई हैं, क्योंकि मैकियावेली का जो मानव स्वभाव संबंधी सिद्धांत है ये काफ़ी अधिक त्रुटिपूर्ण है, इसमें कुछ कमियां भी हैं। तो पहली आलोचना इस बिंदु पर की जाती है कि मैकियावेली का जो मानव संबंधी धारणा है वो एकांगी है। वह केवल मानवीय कमजोरियों को, उसकी कमियों को देखता है, लेकिन अच्छाइयों को नहीं देखता है। जबकि मानव के दो पहलू भी होते हैं, एक सच्चरित्रता का, एक दुष्चरित्रता का। दोनों भावनाएं होती हैं उसमें, व्यक्तिगत स्वार्थ भी होता है और कुछ हद तक परोपकार या दूसरों के हित की भावना भी होती है। लेकिन ये मैकियावेली का जो मानव स्वभाव संबंधी चित्रण है वो उसे केवल स्वार्थी और घोर दानवी प्रवृत्तियों वाला बताता है, जो कि सही नहीं कहा जा सकता है। उसकी धारणा ये है कि इटली के नागरिक बुरे हैं। इटली के नागरिकों के सर्वेक्षण के आधार पर वह सार्वभौम सत्य की घोषणा कर देता है कि सभी नागरिक बुरे, दुष्ट और स्वार्थी हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इटली की, केवल इटली के मानव स्वभाव संबंधी अध्ययन के आधार पे इसे सार्वभौम सत्य नहीं कहा जा सकता है कि सभी नागरिक, सभी लोग बुरे, दुष्ट और स्वार्थी होते हैं, कुछ लोग अच्छे भी होते हैं। उसकी मानव स्वभाव संबंधी धारणा देश काल और परिस्थितियों से सीमित है और यह धारणा काफ़ी हद तक संकुचित भी है, क्योंकि वह इटली को भ्रष्ट समाज का उदाहरण मानता है, लेकिन इटली से बाहर निकलकर मानव स्वभाव का अध्ययन करने का वो प्रयास नहीं करता है। इसलिए उसकी धारणा एकांगी, सीमित, देश काल और परिस्थितियों से सीमित और संकुचित हो जाती है। और अंत में ये कहा जा सकता है दोस्तों कि मैकियावेली की मानव स्वभाव संबंधी धारणा एकांगी है, वैज्ञानिक नहीं है, ये अतार्किक है और वो मानव स्वभाव संबंधी अपने निष्कर्षों पे मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पे नहीं पहुंचता है, लेकिन बल्कि वो सबसे पहले मानव के दुर्गुणों की बात कर लेता है और उसी के आधार पर अपने निष्कर्ष निकालता है। यह धारणा न तो तार्किक है, न क्रमबद्ध है और न ही वैज्ञानिक ही है। मैकियावेली का मानव स्वभाव संबंधी धारणा देखा जाए तो हाब्स के प्राकृतिक अवस्था के व्यक्तियों की भांति है, जहां पर किसी प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं होती है। लेकिन अंत में देखा जाए तो मैकियावेली की रुचि मानव स्वभाव में नहीं थी। वह मानव स्वभाव का चित्रण नहीं करना चाहता था, बल्कि वो इटली की दुर्दशा से पीड़ित था और वहाँ पर इन बुराइयों को दूर करने वाली कोई सत्ता भी नहीं थी। यदि वह इटली के लोगों को झूठा, स्वार्थी, पाखंडी मानता है तो वह बहुत कुछ इटली की तत्कालीन परिस्थितियों से प्रभावित था और इसी कारण उसने इटली में ऐसे शासन व्यवस्था या निरंकुश राजतंत्र का समर्थन किया था जिससे लोगों को जिस प्रकार के हैं, उनका जैसा स्वभाव है, उसी के प्रकार उनके साथ व्यवहार किया जाए। और इसीलिए उसने राजा को कहा था कि उसमें शेर का साहस और लोमड़ी दोनों के गुण होने चाहिए, यानी दिखावटी में राजा को सच्चरित्र होना चाहिए, लेकिन अंदर से उसमें चालाकी और धूर्तता की भावना भी होनी चाहिए, क्योंकि लोग ऐसे हैं, उन पर शासन इसी प्रकार से किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये था मैकियावेली का मानव स्वभाव संबंधी विचार। मैकियावेली ने मानव स्वभाव के संबंध में क्या विचार दिए हैं, इसके बारे में हमने जाना कि मैकियावेली मानव को केवल दुष्ट, घोर स्वार्थी तथा अपनी इच्छाओं से संचालित होने वाला व्यक्ति मानता है और ये अब संपत्ति के संरक्षण और संपत्ति को इकट्ठा करने की इसमें घोर प्रवृत्ति पाई जाती है। और इसका जो कथन है कि अपनी संपत्ति छीनने वाले की अपेक्षा एक व्यक्ति अपने पिता के हत्यारों को अधिक सुगमता से क्षमा कर देता है, बहुत ही सटीक है। आप इसके कुछ कीवर्ड्स को याद कर लेंगे तो आप इस प्रश्न का उत्तर आसानी से दे सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब अवश्य करें।